जय हिंद साथियों, ये देखते हैं static gk trick से। सबसे पहला चैप्टर है आपका भारत के प्रमुख मेले। भारत के प्रमुख मेले जो कि हम साथियों ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। आपको एक बार वीडियो देख लेंगे तो आपको याद हो जाएगा। लगभग पचास हैं, पूरा थ्योरी के हिसाब से देखेंगे, आपको देखेंगे और आपको याद हो जाएगा। चुटकी में हंसते हंसते याद करेंगे। इसमें से साथियों लगभग तीस क्वेश्चन एक क्वेश्चन टाइप लिए हैं जो कि काफी महत्वपूर्ण होंगे आपके एग्जाम के लिए। तो आइए देखते हैं, सबसे पहला है गंगा सागर मेला। क्या है गंगा सागर मेला? कहां पर है? तो पश्चिम बंगाल में। कहां पर? पश्चिम बंगाल। कैसे इसको याद कर सकते हो भैया? गंगा जो है कहां पर जाकर सागर में मिलती है बता दो भैया। तो कहां पर मिलती है? तो आपने पश्चिम बंगाल में कह सकते हैं ना। यहां से गंगा निकलती है तो जाके पश्चिम बंगाल में होते हुए बांग्लादेश जाती है। मतलब जाके गंगा सागर में कहां मिलती है? पश्चिम बंगाल में कह सकते हैं। तो पश्चिम बंगाल आप आराम से याद कर सकते हैं। आगे है साथियों देवी धुरा मेला, या कह सकता है देवी धुरा बगवाल, कहां पर है? तो उत्तराखंड में मनाया जाता है देवी धुरा मेला। ठीक है, तो देवी की धरती, देवों की धरती कौन है? उत्तराखंड। ठीक है, तो आप जानते होंगे, तो देवी धुरा मेला आपके उत्तराखंड में लगता है। सिंपल है, याद हो गया। आगे बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगला क्वेश्चन, अगला है साथियों तीर्थमुख मेला कहां पर लगता है? तो त्रिपुरा राज्य में। त्रिपुरा जानते हो बांग्लादेश से घिरा है, तीनों तरफ से, तीनों तरफ से घिरा हुआ है। लिखा है तीर्थमुख, क्या है? तीर्थमुख है, मतलब चारों तीनों तरफ से घिरा हुआ कौन है? त्रिपुरा है। तो तीन मुख इसके हैं भैया। कितने मुख हैं? तीन मुख किसके हैं? तो त्रिपुरा के। याद रहेगा, त्रिपुरा माने तीन। अब यहां भी आ रहा है तीर्थ, सिंपल है, याद कर सकते हो। तीर्थ मुख, तीन मुख किसके हैं? त्रिपुरा के। याद करना बहुत आसान है। आगे है साथियों त्रिशूर बोलेगा, त्रिशूरपुरम या त्रिशूलपुरम, बात एक ही है, दोनों बात एक ही है। कहां पर मनाया जाता है? तो केरल राज्य में मनाया जाता है। ठीक है, तो केरल में कह सकते हैं केला, केला खाए हैं भैया। केला को कैसे तोड़ा जाता है? त्रिशूल से। त्रिशूल फेंको केला टूट जाएगा, ऐसे याद कर सकते हो, सिंपल है। ठीक है, या कह सकते हैं त्रिशूर, जो सुर होते हैं केला खाते हैं, त्रिशूरपुरम आपका महोत्सव कहां पर होता है? केरल राज्य में होता है। ठीक है, पुरम, पुरम इसको याद कर लो भैया। ठीक है, पुरम केरल राज्य में होता है। ठीक है, पुरम सिंपल है, केरल में सब पुरम पुरम सबके पीछे लगा रहता है ज्यादा। अगला है साथियों मेदारम।
जातरा मेला का आयोजन कहां पर होता है? तो तेलंगाना में। लिखा है मेदा रम, माने मैदा माने मैदा, क्या होता है मैदा? जो मैदा होता है, बेसन होता है मैदा, वही मैदा। तो मैदा से क्या बनता है बाबू बता दो? पकौड़ी बनता है, ठीक है। और उसके साथ रम मिल जाएगा तो आदमी पकौड़ी को तेल में छानेगा और साथ में बनाएगा पार्टी, ठीक है। तो मैदा रम यात्रा बोलेगा तो मैदा माने मैदा, मैदा से क्या बनता है? पकौड़ी बनता है। तेल में छानोगे तभी तो बनेगा, तो तेल से तेलंगाना आप आराम से याद कर सकते हो, ठीक है। बहुत ही वीआईपी है, कोया जनजाति द्वारा मनाया जाता है, ठीक है। किसके द्वारा? कोया जनजाति द्वारा मनाया जाता है। यह एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय मेला है। क्या है? जनजातीय मेला सबसे बड़ा है एशिया का, ठीक है। क्या है साथियों? देवी समक्का सरल माँ के सम्मान में मनाया जाता है, ठीक है। कभी कभी यही नाम दे देगा आपके एग्जाम में, पूछेगा कि इनका मेला का आयोजन कहाँ पर होता है बाबू, तो तेलंगाना में। नाम यही रहेगा, देवी समक्का सरल माँ मेले का आयोजन कहाँ पर होता है? तो तेलंगाना में। ध्यान देना है। लिखा है स मक्का माने मक्का, अब मक्का को भी तेल में डाल के छानोगे तो क्या हो जाएगा? मक्का भी छना जाएगा। तो देवी समक्का सरल माँ मेला का आयोजन आपके तेलंगाना में किया जाता है। आगे है साथियों, खीर भवानी मेले का आयोजन कहाँ पर होता है? खीर भवानी मेले का आयोजन कहाँ पर होता है? तो जम्मू कश्मीर। आपने कहावत सुना होगा कि दूध मांगोगे तो खीर देंगे और कश्मीर मांगोगे तो चीर देंगे। तो यही है, खीर मांगोगे तो चीर देंगे, कश्मीर मांगोगे तो चीर देंगे। सिंपल है, याद रहेगा, सिंपल है। आगे है साथियों, चंपारण मेला का आयोजन कहां पर होता है? तो छत्तीसगढ़ में। कहां पर? छत्तीसगढ़ में होता है चंपारण मेले का आयोजन। लिखा है चंपा, यहाँ लिखा है रण। रण में क्या होता है भैया? छत्तीस का आंकड़ा होता है। कितने का आंकड़ा होता है? छत्तीस का आंकड़ा होता है। और छत्तीस नंबर की भैया बड़ा कपड़ा पहना जाता है, आपने देखा होगा। तो चंपारण, चंपा जो है रण में क्या कर रही है? छत्तीस का आंकड़ा लगा रही है, ठीक है। तो छत्तीस माने छत्तीसगढ़ आप आराम से याद कर सकते हैं। आगे है साथियों, सोनपुर मेले का आयोजन कहाँ पर होता है? तो बिहार में। कहाँ पर होता है? तो बिहार में। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सोनपुर मेले का आयोजन बिहार में सारण और वैशाली जिले के सीमा पर गंगा और गंडक, क्या है? गंगा और गंडक नदी के किनारे स्थित संगम है, ठीक है। सोनपुर, क्या नाम है? सोनपुर में होता है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट कहां पर होता है? तो सोनपुर जिले में होता है।
बिहार के सोनपुर में होता है आपका सोनपुर मेला। ठीक है, यह मेला कब लगता है यह भी क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में, तो कार्तिक पूर्णिमा के समय लगता है। ठीक है, कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर लगता है। इस मेले को हरिहर मेले के नाम से जाना जाता है। ठीक है, इसको हरिहर मेला के नाम से भी जानते हैं, यहाँ के क्षेत्र वाले बोलते हैं हरिहर मेला। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बाबू। ठीक है, बिहार के स्थानीय लोग इसे छत्तर मेला के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो हरिहर मेला बोले, छत्तर मेला बोले, सोनपुर मेला बोले, तो सोनपुर बिहार में लगता है कार्तिक पूर्णिमा के समय। यह एशिया का मेला जो है सबसे बड़ा पशु मेला है। क्या है? सबसे बड़ा पशु मेला है आपका सोनपुर बिहार का मेला। ठीक है, याद रहेगा। आगे आगे बढ़ते हैं साथियों, पुष्कर मेला कहां पर आयोजित किया जाता है? तो राजस्थान में। कहां पर भैया? राजस्थान में। लिखा है पुष्कर, किसी चीज को पुश करेंगे तो क्या होगा? एक स्थान से दूसरे स्थान क्या हो जाएगा? खसक जाएगा, मतलब स्थानांतरित हो जाएगा ना। इसको इधर से दबाएंगे तो क्या होगा? स्थान परिवर्तन हो जा रहा है, तो स्थान से राजस्थान याद कर सकते हो। ठीक है, पुष्कर मेले का आयोजन राजस्थान में होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लिख लो। क्या है? पुष्कर मेला राजस्थान के अजमेर जिले में आयोजित किया जाता है। कहां पर? अजमेर। ठीक है, कहां पर? अजमेर में। ठीक है, अजमेर में। ठीक है, इस मेले का आयोजन अक्टूबर नवंबर के माह में किया जाता है। कब? अक्टूबर नवंबर, मतलब अक्टूबर नवंबर माने कैसे इसको याद कर सकते हो, दिमाग लगा लेना, दिवाली के आसपास। ठीक है, अक्टूबर नवंबर में मनाया जाता है। पुष्कर मेला ऊंट का व्यापार के लिए प्रसिद्ध है, सबसे इंपॉर्टेंट है, ऊंट के व्यापार के लिए प्रसिद्ध है पुष्कर मेला। यह मेला ब्रह्मा जी के मंदिर, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कहां पर? ब्रह्मा जी का मंदिर कहां पर है? तो पुष्कर में है। ठीक है, यहीं पर पशुओं का मेला लगता है। चलो आगे है बच्चा, अंबुबाची मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? बता दो भैया। अंबु माने कह सकते हैं अंबर, क्या होता है? अंबर। अंबु माने अंबर, अंबर बाजी माने बाजी, मतलब बाजी। अंबर माने क्या होता है? आसमान। ठीक है, आसमान कैसा होता है? आसमान माने असम, याद कर लो भैया, सिंपल है कि नहीं। अंबु माने अंबर, अंबर माने असम, असम माने असम, सिंपल है। आसमान माने असम, याद कर लो भैया, ठीक है, सिंपल है। असम राज्य में गुवाहाटी में कामाख्या मंदिर में यह मेले का आयोजन किया जाता है। कामाख्या मंदिर वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछेगा कामाख्या मंदिर कहां पर है? तो असम में। ठीक है, यह मेला जब तक लगता है जब तक कि कामाख्या देवी का मासिक धर्म संपन्न होता है। ठीक है, ठीक है भैया, ये है अंबुबाची मेला। ठीक है, मासिक धर्म चलता है भाई दो तीन दिन। ठीक है, आगे है साथियों हेमिस, हेमिस गोम्पा मेले का आयोजन कहां पर होता है? तो लद्दाख में। कहां पर? लद्दाख में होता है भैया। हेमिस, हेमिस, हेमिस कहां पर? लद्दाख में। हेमिस नेशनल पार्क कहां पर है? लद्दाख में है। तो हेमिस नेशनल पार्क लद्दाख में है, तो हेमिस मेले का आयोजन भी लद्दाख में ही होता है। ठीक है, या लद्दाख बने यहाँ याद कर लो, लद्द, लद्दाख। ठीक है, सिंपल है, ये मिस, अपने मिस को बोलता है कि लद्दाख। ठीक है, अब गोपा माने गोपने वाला, याद कर सकते हो, सिंपल है। आगे है साथियों कोयलायत मेला, मतलब कपिल मुनि की मेला का आयोजन कहां पर होता है? राजस्थान में। कपिल मुनि, कपिल मुनि का थे? राजा के घर पर आते थे। ठीक है, तो राजा से राजस्थान याद कर सकते हो। कपिल मुनि मेला राजस्थान में लगता है। या कह सकता है कोई लायत बने कोई लायत है। ठीक है, कोई लायत, कोई लायत मतलब कोई लायक, लायक रहता है ना कोई आदमी, लायक है, लायक, तो कहाँ रहता है? राजा के घर पर होता है। आगे साथियों बनेश्वर मेले का आयोजन कहाँ पर होता है? तो राजस्थान में। बनेश्वर माने वन, अब वन कहाँ पर नहीं है? राजस्थान में। क्या है भैया? सब रेगिस्तान है। ठीक है, तो यहाँ पर वन नहीं है तो वन से हम कह सकते हैं बनेश्वर का मेला राजस्थान में लगता है। यदि क्वेश्चन कहता है कि बटेश्वर मेले का आयोजन कहाँ पर होता है, तो उत्तर प्रदेश के आगरा में होता है। ठीक है, दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना है। बनेश्वर माने वन आ रहा है, वन, तो वन कहाँ पर? राजस्थान में। राजस्थान में क्या हुआ? सब रेगिस्तान है, यहाँ पर वन तो है ही नहीं। ठीक है, तो हम कह सकते हैं राजस्थान में। ठीक है, लिखा है बटेश्वर माने बटे, बटेश्वर माने बटे, एक बटा दो होता है ना, तो ताजमहल को देखोगे तो लगेगा कि बटे में लिखा हुआ कुछ है। ठीक है, ताजमहल को देखेगा ना तो ये ऐसे बना है, ऐसे गोल सा बना है भैया ऊपर। ठीक है, तो कैसा बना है? बटे के रूप में। तो बटेश्वर मेला बोले तो आगरा में है ताजमहल, तो उत्तर प्रदेश के आगरा में बटेश्वर मेला है। याद करने के लिए बता रहे हैं। ठीक है, या कह सकते हैं बटे मने एक बटा दो, तीन बटा दो, इसका उत्तर देना पड़ेगा। उत्तर मने उत्तर प्रदेश। आगे है साथियों चंद्रभागा मेले का आयोजन कहां पर होता है? राजस्थान में। क्या है? चंद्रभागा राजस्थान, मतलब चंद्र मैंने कह सकते हैं हरिश्चंद्र, हरिश्चंद्र भागा, हरिश्चंद्र भागे तो हरिश्चंद्र क्या थे? राजा थे। तो राजा से राजस्थान हम याद कर सकते हैं कि चंद्रभागा मेले का आयोजन कहां पर होता है? राजस्थान में होता है। सिंपल है बाबू। आगे है साथियों समक्का सरल मां मेले का आयोजन कहां पर होता है? तो तेलंगाना में। अभी हम आपको बताए थे ठीक है, वही चीज आ गया यहाँ पर देख लो। ठीक है, इन्हीं की याद में मनाया जाता है, तो इन्हीं का मेला पूछ दिया है, तो कहां पर? तेलंगाना में। यहाँ लिखा है मक्का, अब मक्का को तेल में डाल के छान लो भैया। ठीक है, सिंपल है। उर्स मेले का आयोजन कहां पर होता है? राजस्थान में। ठीक है, उर्स मने उस, उस, उस मने कुश में राजा ले जाता है भैया किसी को। ठीक है, तो उस मेले का आयोजन कहां पर होता है? राजस्थान में होता है। आगे बढ़ते हैं साथियों, गोदाची, गोदाची मेले का आयोजन कहां पर होता है? तो कर्नाटक में। कहां पर? कर्नाटक। तो गोदाची, गोदना होता ना, गोदाची मतलब गोदना गोदाई होगा तो आदमी नाटक करने लगता है, तो नाटक माने कर्नाटक याद कर सकते हो। आगे साथियों, सीताबाड़ी मेले का आयोजन कहां पर होता है? तो राजस्थान में। तो सीता जी की क्या है? वाणी, वाणी मतलब घर कह सकते हैं ना, सीता जी का होम, तो क्या थी? राजा थी। ठीक है, तो राजा, राजा से राजस्थान याद कर सकते हैं। आगे साथियों, बटेश्वर मेला कहां पर लगता है? उत्तर प्रदेश। अभी बताए हैं कहां पर? बटेश्वर आगरा में। ठीक है, लिखा है बटेश्वर माने बट्टा, बट्टा माने एक बट्टा दो, इसका उत्तर देना पड़ेगा, तो उत्तर से उत्तर प्रदेश। यदि कहेगा बनेश्वर तो राजस्थान। ठीक, आगे है साथियों, मिंजर मेले का आयोजन कहां पर होता है? तो हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, तो मिंजर माने कर सकते हैं मंद मंद गति से हिम, हिमाचल प्रदेश हिम पर चढ़ना पड़ता है बाबू, मंद मंद गति से मिंजर, मिंजर मेले का आयोजन कहां पर होता है? हिमाचल प्रदेश में। याद कर लोगे, मिंजर मेला हिमाचल प्रदेश में आयोजित किया जाता है। आइए आगे देखते हैं कुंभ मेला। भारत में कुंभ मेला का आयोजन चार जगह पर किया जाता है। कितने जगह पर? चार जगह पर। कहां पर? पहला है हरिद्वार में, उज्जैन में, नासिक में और प्रयागराज में। ठीक है, इन चार जगह पर आपके कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है। चलिए, हरिद्वार किस नदी पर है? तो गंगा नदी पर। ठीक है, गंगा नदी किनारे हरिद्वार स्थित है। ठीक है, उज्जैन क्षिप्रा नदी के किनारे स्थित है, नासिक गोदावरी नदी किनारे स्थित है और प्रयागराज ये जो कि संगम, त्रिवेणी संगम नदी के तट पर स्थित है, जहां पर गंगा, यमुना, यमुना और सरस्वती जी हैं, लुप्त हैं। ठीक है, ये तीन नदियों का संगम है प्रयागराज में। तो जानते हैं हरिद्वार गंगा नदी किनारे स्थित है, जानते ही हो, सिंपल है। उज्जैन, जैन लोग क्या होते हैं? छिपे होते हैं, तो छिपे मैंने क्षिप्रा नदी किनारे स्थित हैं। नासिक, नासिक गोदावरी, ठीक है, तो नासिक में नाक से क्या निकलता है? गोदा निकलता है, गोदा। ठीक है, तो गोदावरी नदी के किनारे स्थित है।
और प्रयागराज तो आप जानते हैं। यह मेला जो साथियों सबसे स्पेशली जो रहता है मकर संक्रांति के दिन लगता है। लगता तो तीस दिन है, लेकिन स्पेशली जो होता है Makar Sankranti very very most important है, जिसे खिचड़ी बोलते हैं। ठीक है, कुंभ मेला बारह वर्षों में लगता है। ठीक है, हर तीन साल के अंतराल पर इन चार स्थानों पर लगता है। ठीक है, बारह वर्ष में तो लगता ही लगता है, लेकिन हर तीन साल पर अंतराल पर चार स्थानों पर आयोजित किया जाता है। बारह वर्षों पर महाकुंभ और छह वर्षों पर अर्ध कुंभ का आयोजन किया जाता है। ठीक है, बारह वर्ष पर महाकुंभ और छह वर्ष के अंदर अर्ध कुंभ का आयोजन किया जाता है। प्रयागराज हरिद्वार में किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब देखते हैं क्वेश्चन, और क्वेश्चन के हिसाब से देखेंगे क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या कहता है साथियों? गोट मार मेला, जिसे पत्थर मार मेला का कहा जाता है, यह मध्य प्रदेश के किस जिले में आयोजित किया जाता है? बताइएगा कहां पर होता है भैया? तो छिंदवाड़ा में। ऑप्शन नंबर सी सही है। कहां पर? छिंदवाड़ा जिला है मध्य प्रदेश का भैया, यहीं पर होता है गोटमार मेले का आयोजन। मतलब एक नदी है बाबू, ठीक है, यहाँ पर नदी के बीच में एक पेड़ बांस पर कुछ ठिल्ली उल्ली लटका देते हैं, एक गांव वाले इधर, एक गांव वाले इधर, ठीक है, गोट गोट में पत्थर रखते हैं, ठीक है, लिखा है गोट मार, ठीक है, तो गोट मार में पत्थर लेके गोट से मारते हैं, इधर से मारता है कौन, इधर से मारता है, किसी का सर फूटता है, किसी का कपार फूटता है भैया, ठीक है। तो गोट मार मेला मध्य प्रदेश, तो ये मध्य से कह सकते हो, बीच में रखते हैं तो बीच मने मध्य प्रदेश याद कर लेना, ठीक है। यह है छिंदवाड़ा मने छिंदवाड़ा, ठीक है, तो छीन छीन के सब मारते रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या है गोट मार पत्थर मेला का आयोजन मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में। तो छिंदवाड़ा जिले में पंडुरना, पंडुरना तहसील में जाम नदी के तट पर मनाया जाता है। कौन सी नदी है? जाम नदी। इस मेले में दो गांव शामिल होते हैं, कौन कौन? पांडुरना और सावर गांव के लोग एक दूसरे पर पत्थर बरसाते हैं। इसमें कई लोगों को घायल भी हो जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या कहता है क्वेश्चन? सबरीमाला मेले का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? बता दो बाबू, बताओ कहां पर होगा? आपके केरल राज्य में। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। सबरीमाला, ठीक है, तो सबरीमाला जपने वाला, मतलब कोई माला जप रहा है, सबरीमाला जपने वाला केला खा के जीता है, ठीक है, उसको कुछ नहीं मिलता है भैया, खाना नहीं खाना होता ना, क्योंकि माला जप रहा है, सबरीमाला जप रहा है, तो केला खा के जीता है। मन केला मने केरल हम याद कर सकते हैं। चलिए, प्रसिद्ध सबरीमाला मेला केरल के भगवान किसके? अयप्पन, ठीक है, अयप्पन याद कर लो बाबू, वो समर्पित है। भगवान अयप्पन, भगवान शिव और मोहिनी, भगवान विष्णु का महिला अवतार का पुत्र हैं। चलिए फैक्ट क्या है, सबरीमाला मंदिर भी कहां पर है? तो केरल राज्य में है। आगे है साथियों, बड़ेश्वर धाम मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? बताइएगा, बता दो भैया। तो राजस्थान में, ऑप्शन नंबर बी सही होगा, राजस्थान में। ठीक है, ये बनेश्वर है, बड़ेश्वर दोनों बात एक ही लिखा है, बनेश्वर बोले तो ठीक है, बनेश्वर और बड़ेश्वर राजस्थान में होता है। चलिए भैया अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अजमेर का उर्स किस सूफी संत की पुण्यतिथि पर मनाया जाता है? अभी बताया साथियों, उर्स मेला का आयोजन कहां पर होता है? तो राजस्थान में अजमेर में होता है। ये भी बता दे रहा क्वेश्चन। तो अब होता है किसके, तो किसके होता है भैया? तो right answer option number A क्या है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। ठीक है, ये चिश्ती साहब हैं। ठीक है, आगे देखते हैं, कहता है हेमिस गोम्पा मेले का आयोजन कहां पर किया जाता है? बताओ। हेमिस, हेमिस, हेमिस भी बताए हैं, हेमिस, ठीक है, तो लद्दाख में, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। गोप्पा माने गोपना है भैया, लद्द। ठीक है, यहाँ लिखा है हेमिस गोप्पा मेले का आयोजन लद्दाख में होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। हेमिस गोप्पा मेला लद्दाख में बहुत ही प्रसिद्ध मेला है। इसका आयोजन बौद्ध समुदाय द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? बौद्ध समुदाय द्वारा किया जाता है। हेमिस गोप्पा मेला हर साल बौद्धिक कैलेंडर के अनुसार पांचवें महीने में मनाया जाता है। यह भारत का सबसे बड़ा national park Hemis national park Ladakh में है। चलो आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, झीरी मेले का आयोजन कहां पर किया जाता है? झीरी माने झरना, और झरना कहाँ गिरता है? Jammu Kashmir, option number C Jhiri. Jhiri मेले का आयोजन जम्मू कश्मीर में होता है। ठीक है, झीरी, झीरी माने झरना याद कर लेना, सिंपल है। कामाख्या देवी की मंदिर परिसर में निम्नलिखित में से कौन सा मेले का आयोजन किया जाता है? बता दो भैया। तो अंबुबाची मेला, ऑप्शन नंबर सी। अभी बताए हैं अंबु माने अंबर, अंबरबाजी, ठीक है, तो अंबर क्या है? असम, असम में होता है, असम, ठीक है, असम में होता है, कामाख्या मंदिर के मंदिर में ही होता है। क्वेश्चन क्या कहता है, कोयलायत मेले का आयोजन कपिल मुनि मेला कहाँ पर होता है? तो कपिल मुनि किसके यहाँ रहते हैं? राजा के घर पर, तो राजा से राजस्थान हम याद कर सकते हैं, सिंपल है। यह है कोयलायत मेला। कोयलायत मेला राजस्थान के कहाँ पर होता है? तो बीकानेर जिले में। कहाँ पर? बीकानेर जिले में आयोजन किया जाता है। इस मेले का अवसर पर कार्तिक पूर्णिमा, क्या है? कार्तिक पूर्णिमा के दिन पवित्र कोयलायत झील में डुबकी लेने जाते हैं लोग, ठीक है, कोयलायत झील है कोई, ठीक है। मेले का नाम जो है महान संत कपिल मुनि के नाम पर रखा गया है, ठीक है, महासंत। इस मेले का पशु समेत अन्य वस्तुओं की खरीद की जाती है। नहीं क्वेश्चन पूछेगा, क्वेश्चन पूछ सकता है भैया कहाँ पर होता है कोयलायत मेला, तो बीकानेर में होता है, ठीक है, कार्तिक पूर्णिमा के दिन होता है। ये झील में डुबकी लगाते हैं, पवित्र जो है ये है कोयलायत झील है। चलिए आगे है चंद्रभागा मेले का आयोजन कहाँ पर होता है? चंद्र मने हरिश्चंद्र भागे, हरिश्चंद्र क्या थे? राजा थे, तो राजा से राजस्थान में आयोजित किया जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्या कहता है निम्नलिखित में से किस मेले को आदिवासियों का महाकुंभ कहा जाता है? बता दो भैया। तो ऑप्शन नंबर इसमें क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए मेंडारम यात्रा मेला। क्या है? मेंडारम यात्रा मेला को, ठीक है, मेंडा माने मैदा बताए थे, मैदा, मैदा वाला तेल में छानता है भैया, तेलंगाना में होता है। कहां पर? तो तेलंगाना में होता है, ठीक है। मेडारम यात्रा मेला तेलंगाना में होता है, आदिवासियों का महाकुंभ के नाम से जाना जाता है, सबसे बड़ा आदिवासियों का मेला है। दक्षिण भारत के किस राज्य में त्रिशूर पूर्णिमा मेले का आयोजन किया जाता है? बता दो। तो त्रिशूर कह सकते हैं, त्रिशूल मतलब त्रिशूल, और त्रिशूल से क्या तोड़ेंगे? केला, तो केला से केरल राज्य में होता है, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, श्रावणी मेले का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? ऑप्शन नंबर क्या होगा? श्रावणी मेले का आयोजन झारखंड में होता है। कहाँ पर? झारखंड में। तो इसको याद करना है, लिखा है श्रावणी माने श्रवण जी, श्रवण जी थे ना, गए थे माता पिताजी को लेके, तो दशरथ जी ने तीर मार दिया, बाबू तीर मार दिया तो कहाँ हो गए? झाड़ में गिर गए थे, तो झाड़ से हम कह सकते हैं झारखंड, ठीक है। तो श्रावणी मेले का आयोजन कहाँ पर होता है? झारखंड में होता है। श्रवण जी झाड़ में गिर गए थे, ठीक है, तो झारखंड में होता है। झारखंड के देवघर श्रावणी मेले का आयोजन किया जाता है, ठीक है। यह मेला श्रावण महीने में, सावन के महीने में होता है। यह मेला भगवान शिव को समर्पित है, ठीक है। जानते ही होंगे झारखंड में देवघर में बाबा बैद्यनाथ धाम स्थित है, ठीक है। यह मेला आयोजित किया जाता है जो कि बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्या कहता है सूरज कुंड मेला निम्नलिखित में से अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला कहा जाता है, यह किस स्थान पर आयोजित किया जाता है? बता दो। तो फरीदाबाद में। कहां पर? ऑप्शन नंबर ए है फरीदाबाद में सूरज कुंड मेला होता है। कहां पर? फरीदाबाद। सूरज कुंड मेला हरियाणा के फरीदाबाद में होता है, ठीक है। तो सूरज कुंड फरीदाबाद, ठीक है। तो फरीदा माने फाड़ दो, सूरज जो है किरण इतनी तेज होती है कि किसी को भी फाड़ सकता है। चलिए क्या है नौचंडी मेला किस राज्य में लोकप्रिय मेला है? बता दो भैया। तो नौचंडी मेला कहाँ पर होता है? तो उत्तर प्रदेश के मेरठ में। कहाँ पर? मेरठ में। मेठ मेरठ, मेरठ में। कहां पर? मेरठ में। मेरठ की मशहूर मिठाई खा लो भैया, चिल्लाता है आपके क्षेत्रों में, गांव में, ठीक है। तो उसको खाने के बाद आदमी क्या होता है? नाचने लगता है। तो नाचने से नौचंदी मेला मेरठ में होता है, उत्तर प्रदेश में। आगे माघ मेले का आयोजन कहाँ पर होता है? तो प्रयागराज में, ठीक है। कहाँ पर? प्रयागराज में होता है माघ मेला, ठीक है। जैसे कुंभ लगता है ना, तो ऐसे हर साल माघ के महीने में खिचड़ी जब होता है, खिचड़ी, उसी समय हर साल जो है प्रयागराज में हर साल मेला लगता है, उसी को बोलते हैं माघ मेला। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्या कहता है माघ मेला उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में जनवरी फरवरी माह में त्रिवेणी तीन महानदियों के गंगा, यमुना और गुप्त सरस्वती के संगम तट पर प्रत्येक वर्ष लगता है। इस मेले को हम साथियों कल्पवास, कल्पवास मेला का भी कहा जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। खिचड़ी मेले का आयोजन कहाँ पर होता है? तो खिचड़ी खाओगे, खिचड़ी खाने से क्या होता है? आदमी गोरा होता है, तो गोरा से गोरखपुर में होता है खिचड़ी मेले का आयोजन। अगला है साथियों सिद्धपीठ शाकंभरी मेला, देवी मेला है, उत्तर प्रदेश के कहाँ पर आयोजित किया जाता है बता दो भैया? तो सहारनपुर में, ऑप्शन नंबर डी। लिखा है सिद्धपीठ, पीठ पर कोई पीटेगा भैया तो क्या होगा? सह पाओगे? नहीं सह पाओगे। सकाम भरी, ठीक है, भारी चीज किसी की पीठ पर रख दोगे तो नहीं सह पाएगा, तो सहने से हो जाएगा सहारनपुर में स्थित है शाकंभरी देवी मेला आयोजन किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं। कहता है कंस मेले का आयोजन कहाँ पर होता है? तो कंस जी को कृष्ण जी कहाँ मारे थे? मथुरा में। मथुरा में होता है कंस मेले का आयोजन। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्या कहता है उत्तर प्रदेश में होली का त्योहार पर लठमार होली, क्या है? लठमार होली कहाँ पर होती है? तो मथुरा में। ऑप्शन नंबर क्या सही होगा? इसमें लिखा है देखिए वृंदावन, बरसाना, मथुरा, गोकुल। तो बरसाना आपको याद करना है, बरसाना में, ठीक है। मथुरा के बरसाना में होता है, जिला मथुरा है लेकिन मथुरा के कहां पर होता है? तो बरसाना में होता है। ऑप्शन जिला देगा तो मथुरा मारना, ऐसे देगा तो बरसाना ही मारना है, ठीक है। बरसाना में लठमार होली जो है औरतें अपने पति के ऊपर बरसाती हैं, तो बरसाने से बरसाना हम याद कर सकते हैं, लठ बरसा देना, ठीक है, तो बरसाना में होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला है गुजरात का माधवपुर मेला किसकी याद में मनाया जाता है बाबू? माधव, माधव जी भैया, माधव जी भगवान कृष्ण और रुक्मणी की याद में मनाया जाता है, ठीक है। कृष्ण भगवान और रुक्मणी की याद में माधवपुर मेले का आयोजन किया जाता है। जो यादव होते हैं, जो अहिर होते हैं भैया, उनको क्या बोलते हैं? माधव बोलते हैं, ठीक है।
याद करना है गुजरात के माधव मेला, ठीक है, गुजरात में। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रसिद्ध गंगा सागर मेला का आयोजन कहां पर होता है? बताया गंगा सागर में कहां मिलती है? पश्चिम बंगाल। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, पश्चिम बंगाल में। अगला क्वेश्चन क्या है? गंगा सागर मेले का आयोजन पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता के निकट हुगली नदी के तट पर, हुगली नदी के तट पर ठीक उस स्थान पर किया जाता है जहां पर गंगा नदी बंगाल की खाड़ी में मिलती है। कहां पर? बंगाल की खाड़ी में मिलती है, वहीं पर किया जाता है, ठीक है। यह पश्चिम बंगाल का सबसे बड़ा मेला है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्या कहता है? भगोरिया हाट मेला किस राज्य का एक लोकप्रिय त्योहार है? ठीक है, त्योहार आ गया है बाबू, क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। क्या है? भगोरिया मने गोरिया, ठीक है, गोरिया क्या है? भाग रही है, भागेगी तो उसको कहाँ बैठाएंगे? बीच में बैठाएंगे कि नहीं भागेंगे? मान लीजिए गाड़ी पर जा रहे हैं, ये हमेशा भाग जाती है, कोनो गोरिया है, ठीक है, भाग जाती है तो इसको बीच में बैठा कर ले जाना पड़ता है बाबू, ठीक है। तो बीच से हम कह सकते हैं मध्य, और मध्य मने मध्य प्रदेश मतलब एमपी। चलो आगे है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। भगोरिया हाट मध्य प्रदेश का प्रमुख आदिवासी त्योहार है। इस त्योहार का दौरान लड़के और लड़कियों अपनी साथी चुनकर भाग जाने की अनुमति दी जाती है। लैन भैया, ऐसा हमारे यहाँ होना चाहिए, ठीक है। यह आपसी सहमति से इन्हें पति पत्नी के रूप में स्वीकार किया जाता है, ठीक है। भगोरिया पर्व एक नजर, है, है क्या कहानी है बाबू, ऐसा हर जगह होना चाहिए, ये तो अच्छी बात है, भाग जाओ लेके। चलिए आगे है, करवा चौथ पर किस देवी की पूजा की जाती है? बता दो बाबू, जितनी लड़कियां होंगी वो तो जानती होंगी, ठीक है। करवा चौथ, करवा चौथ होता है, आजकल पति की उम्र के लिए बनाया गया है, नया त्योहार है करवा चौथ, ठीक है। चलनी में देखती हैं चाल के पति को, बता दो किसकी पूजा होती है, तो पार्वती जी की, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए, शंकर भगवान और पार्वती जी की पूजा होती है करवा चौथ के अवसर पर। आगे साथियों, सूर्य ग्रहण मेला का आयोजन किस राज्य में होता है? बता दो कहां पर होता है? तो सूर्य भगवान, सूर्य ग्रहण कहां पर? हरियाणा में। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, हरि। हरि भगवान क्या है? सूर्य भगवान, ठीक है, कह सकते हैं तो हरि से हरियाणा याद कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। नंद देवी मेला किस राज्य में होता है? तो देवी की धरती उत्तराखंड, तो नंद देवी मेला उत्तराखंड में होता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन क्या कहता है साथियों, ज्वालामुखी मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? ज्वालामुखी बता दो भैया कहां पर होगा? Himachal Pradesh, option number D, Himachal Pradesh. Him का आंचल में क्या है? ज्वालामुखी विस्फोट होता है बाबू, ठीक है। तो हिम के आंचल में हिमाचल प्रदेश हम याद कर सकते हैं, सिंपल है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। उनचास नंबर कहता है, महामृत्युंजय मेले मध्य प्रदेश में कहाँ आयोजित किया जाता है?
कहां पर आयोजित किया जाता है? ऑप्शन नंबर क्या होगा इसमें? रीवा में। कहां पर? रीवा में भैया, ठीक है। तो रीवा माने रवि, रवि क्या है, किसका नाम है? रवि, सूर्य का, सूर्य चंद्रमा याद कर लेना, महामृत्युंजय मेला, ठीक है, शंकर भगवान से संबंधित है, याद कर सकते हो। तो रीवा में होता है, मध्य प्रदेश में, ठीक है, मध्य प्रदेश में। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्या कहता है, नागाजी मेला मध्य प्रदेश में आयोजित किया जाता है, कहां पर? कहां पर होगा? तो ग्वालियर में, ठीक है। ग्वालियर माने गाली देना, जो नागा होते हैं उनको देखेगा आदमी तो गाली देने लगता है, ठीक है। तो ग्वालियर में होता है, मध्य प्रदेश में, ठीक है। नागाजी मेला मध्य प्रदेश में होता है, कहां पर? मध्य प्रदेश में। यह भी आपको याद करना है कहां पर होता है, तो ग्वालियर के मध्य प्रदेश एमपी में। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, प्रसिद्ध केला देवी मेला राजस्थान के किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो पहले यही पता होना चाहिए कि केला देवी मेला कहाँ होता है, तो राजस्थान में होता है। कहाँ पर? राजस्थान में होता है। होता कहाँ पर है? तो करौली, करौली, करौली। कहाँ पर होता है साथियों? तो करौली में होता है। कहाँ पर? करौली में, ठीक है। तो केला देवी, केला देवी खाएंगी, राजा के घर की खाएंगी, और करौली माने केला, ठीक है, ऐसे याद कर सकते हो, करौली माने केला, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्या कहता है अगला है साथियों, तरनेतर मेला किस राज्य में प्रतिवर्ष मनाया जाता है? कहां पर? गुजरात में। क्या है? तरनेतर, नेतर माने नेत्र, और नेत्र से रात में नहीं दिखता है ना, तो रात से गुजरात याद कर लेना, ठीक है। तरनेतर मेला गुजरात में होता है, ठीक है। तरनेतर, तरनेतर।